Hi guys what's up and welcome back to NSB Pictures. Guys आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा अपने कैमरे से बेस्ट आउटपुट्स कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग डीएसएलआर कैमराज, मिररलेस कैमराज ले तो लेते हैं लेकिन अच्छी फोटो उनकी नहीं आती क्योंकि वो मैनुअल मोड का यूज़ नहीं करते हैं। लोग ऑटो मोड में फोटो क्लिक करते रहते हैं एंड इस वजह से फोटोज़ बहुत ही खराब आती है। अब अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं हूँ नीरज एंड मैं पिछले पाँच छः साल से मैनुअल मोड का यूज़ करके फोटोग्राफी कर रहा हूँ एंड पिछले पाँच छः साल से मैंने जो भी कुछ सीखा मैनुअल मोड के बारे में एंड फोटो क्लिक करने के बारे में आपको सब कुछ सिर्फ इस वीडियो में पाँच मिनट में बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आप बिल्कुल बिगिनर भी हैं कैमरा चलाने में, आपने कभी कैमरा नहीं चलाया, तब भी आप सिर्फ इन पाँच मिनट में समझ जाएंगे कैमरा को आपको कैसे सेट करना है एंड कैसे आपको बेस्ट आउटपुट अपने कैमरा से निकालना है। सो चलिए without wasting any more time let's get started. So guys step one, आपको अपने कैमरा का डायल जो है मैनुअल मोड पे कर लेना है। आपको यहाँ से एम पे इसको सेलेक्ट कर लेना है, तभी आप सारी सेटिंग खुद कंट्रोल कर पाओगे। एंड अब बात करते हैं कि सेटिंग्स कौन कौन सी होती है। मेनली किसी भी फोटो में तीन चीज़ें मैटर करती है, shutter speed, ISO and aperture. इन तीनों चीज़ों को मिला के आपकी फोटो बनती है एंड अगर आप इन तीनों चीज़ों को बेस्ट सेट कर लो तो आपकी फोटोज बहुत ही परफेक्ट आ सकती है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपर्चर से। अपर्चर बेसिकली क्या होता है कि आपके लेंस के अंदर जितनी लाइट इन हो सकती है उसको अपर्चर बोलते हैं। अगर आपकी अपर्चर वैल्यू कम है तो आपके लेंस का जो ओपनिंग डायल है वो ज़्यादा ओपन होगा एंड उसी से लाइट उसके अंदर ज़्यादा जाएगी एंड फोटो आपकी ज़्यादा लाइट वाली आएगी, लाइट आपको ज़्यादा मिलेगी। एंड इसके अलावा आपका फायदा ये होगा आपको बैकग्राउंड ज़्यादा ब्लर मिलेगा, आपको शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड मिलेगा, जितने आपकी अपर्चर की वैल्यू लेस रहेगी। तो आपको सबसे पहले अपने अपर्चर बिल्कुल मिनिमम सेट कर देना, जो भी आपके लेंस की मिनिमम वैल्यू है। जैसे मैं यहाँ पे फिफ्टी एम यूज़ कर रहा हूँ तो इसका मिनिमम अपर्चर वन पॉइंट एट है, तो मैं इसको वन पॉइंट एट पे बिल्कुल सेट कर लेता हूँ। इसके बाद मूव करते हैं नेक्स्ट स्टेप है जो है ISO. ISO basically artificial lightings होती है। अगर आपकी फोटो में लाइटिंग्स बहुत कम लग रही है, आपने सब कुछ बढ़ा लिया घटा लिया, लेकिन फिर भी आपको लग रहा है कि यहाँ पे लाइट्स ही कम है एक्चुअली, तो आप अपने कैमरा को बता सकते हो कि इसमें लाइट थोड़ी कम लग रही है तो आप लाइट बढ़ा दो। तो अगर आप आईएसओ की वैल्यू बढ़ाओगे तो आपकी फोटो में आर्टिफिशियल लाइटिंग्स लग जाएगी, जो मतलब एआई के थ्रू लगती है। एंड उसकी वजह से दिक्कत ये होती है कि फोटो में आपको नॉइज़ बहुत ज़्यादा मिलेगा। ये आपकी लाइट्स को तो बढ़ा देगा, एक्सपोजर बढ़ा देगा, लेकिन उसकी वजह से आपकी फोटो में नॉइज़ बहुत ज़्यादा आएगा। इसलिए आपको आईएसओ भी मिनिमम रखना है, वरना आपकी फोटो में नॉइज़ बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो इसको भी हम मिनिमम हंड्रेड पर सेट कर देंगे, इसको हम बाद में बढ़ाएंगे अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो। अब मूव करते हैं नेक्स्ट चीज़ पे, जो कि है हमारा shutter speed. Shutter speed basically आपके कैमरा की फोटो क्लिक करने की स्पीड को कहते हैं। आपके शटर की कितनी स्पीड है फोटो क्लिक करने की, उसको आप शटर स्पीड बोलते हो। अगर आपकी शटर स्पीड की वैल्यू कम रहती है तो आपकी फोटो ब्लरी आ सकती है। आपका जो मूवमेंट है, अगर आप कोई एक्शन वाली फोटो क्लिक कर रहे हो तो वो ब्लरी हो सकती है, क्योंकि वहाँ पे कैमरा टाइम लेता है फोटो क्लिक करने में। लेकिन अगर आप शटर स्पीड की वैल्यू बढ़ा दो, पाँच हज़ार सात हज़ार रख दो, तो आप कोई भी एक्शन या स्पोर्ट वाली एक्टिविटी को फ्रीज कर सकते हो और आपकी फोटो बिल्कुल स्टेबल आ सकती है। बट इससे होता क्या है कि अगर आप शटर स्पीड की वैल्यू बढ़ा दो तो आपके कैमरा में लाइट्स कम हो जाती है, एंड अगर आप शटर स्पीड की वैल्यू कम करो तो लाइट आपकी ज़्यादा मिल जाती है, क्योंकि शटर आपका ज़्यादा देर तक ओपन रहता है तो लाइट उसके अंदर ज़्यादा इनपुट हो सकती है। सो शटर स्पीड को आपको अपनी लाइट के हिसाब से एडजस्ट करना है। आपने जो अपर्चर सेट किया था एंड आपने जो आईएसओ मिनिमम पे सेट कर दिया था, उसके बाद आपको देखना शटर स्पीड आपको कितना रखना है ताकि आपकी फोटो में जो लाइटिंग्स है वो परफेक्ट हो जाए। शटर स्पीड की वैल्यू को आप कितना ही बढ़ा सकते हो, लेकिन आपको मिनिमम टू हंड्रेड रखनी है, इससे नीचे आपको नहीं जाना है, क्योंकि इससे नीचे अगर आप जाओगे तो आपकी फोटो शेकी हो सकती है। आपका हाथ अगर मूव करता है तो आपकी शटर स्पीड की वैल्यू टू हंड्रेड से नीचे होगी तो वो बिल्कुल शेक हो जाएगी एंड आपके एक्शन भी ब्लरी हो सकते हैं। तो आपको मिनिमम वैल्यू इसकी रखनी है टू हंड्रेड, इससे ज़्यादा आप रख सकते हो। अब देखिए हमने तीनों चीज़ों को बिल्कुल सेट कर दिया, shutter speed two hundred, aperture one point eight and I S O hundred, लेकिन फिर भी हमारे सीन में लाइटिंग्स बहुत कम लग रही है और बहुत डार्क सा लग रहा है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इस केस में हमें क्या करना है, आईएसओ को बढ़ाना ताकि हमारी फोटो थोड़ी सी लाइट अप हो जाए एंड जो आर्टिफिशियल लाइटिंग्स है कैमरा के अंदर वो इसमें थोड़ी सी ऐड हो जाए ताकि हमारा सीन थोड़ा सा ब्राइट हो जाए। बट ध्यान रहे आईएसओ को आपको चार सौ से ज़्यादा नहीं बढ़ाना। अगर आपके पास कोई मिड रेंज कैमरा है, जैसे क्रॉप सेंसर कैमरा होते हैं कैनन के, निकन के, उनमें अगर आप आईएसओ को चार सौ ज़्यादा बढ़ा दोगे तो फोटो में बहुत ज़्यादा ग्रेन एंड बहुत ज़्यादा नॉइस आता है एंड वो किसी काम की बचती नहीं है। सो चलिए मान लेते हैं आपने शटर स्पीड बिल्कुल टू हंड्रेड रख दी है, आपने आईएसओ भी फोर हंड्रेड पर सेट कर दिया है एंड आपको जो अपर्चर है वो आपने मिनिमम रखा है, लेकिन फिर भी आपकी फोटो में डार्क्स बहुत ज़्यादा हैं, लाइट बहुत कम लग रही है आपको, तो इस केस में आप एक्सटर्नल लाइट्स को ऐड कर सकते हो, या फिर आप अगर आईएसओ को बढ़ाओगे तो आपकी फोटो में ग्रेन बहुत ज़्यादा आ जाएंगे। हाँ, अगर आपके पास कोई फुल फ्रेम कैमरा है जैसे फाइव डी मार्क फोर या फिर कोई सोनी का कैमरा है जो फुल फ्रेम आईएसओ में बहुत अच्छा काम करता है, तो वो उसमें आप आईएसओ को बढ़ा सकते हो दो हज़ार तीन हज़ार तक भी आपकी फोटो वहाँ पे अच्छी आ सकती है। लेकिन कोशिश कीजिए आईएसओ को आप ज़्यादा ना ही बढ़ाएं तो आपकी फोटो बेस्ट आएंगी। अगर आप इन तीनों चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से सेट कर ले तो आपकी फोटो बिल्कुल परफेक्ट आ सकती है। तो चलिए मैंने सारी चीज़ें बिल्कुल सेट कर दिया है, आईएसओ को चार सौ पर रख दिया है। अब यहाँ पे कुछ फोटोज़ को क्लिक करते हैं, आपको दिखाता हूँ before and after auto mode में फोटो हमारी कैसी आई एंड मैनुअल मोड में हमने सेटिंग जब खुद की तो फोटो हमारी कैसी आई। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि मैनुअल मोड में हम अपर्चर को खुद मिनिमम सेट कर सकते हैं जिससे कि बैकग्राउंड ज़्यादा ब्लर हो सकता है एंड लाइट्स हमें ज़्यादा मिल सकती है। लेकिन ऑटो मोड में कैमरा क्या करता है कि आईएसओ को बढ़ा देता है जिससे कि फोटो में ग्रेन्स भी आ जाते हैं। ओके, सो बैकग्राउंड ब्लर से लेके एक और ट्रिक, अगर आप चाहते हो कि आपकी फोटो में बैकग्राउंड ज़्यादा आपको ब्लर मिले, जैसे कि आप कुछ हाई एंड वाले पोर्ट्रेट्स क्लिक कर रहे हो जहाँ पे आपको बैकग्राउंड ब्लर ज़्यादा चाहिए, तो मेक श्योर आपकी फोटो में बैकग्राउंड का डिस्टेंस सब्जेक्ट से ज़्यादा हो, मतलब सेपरेशन हो, तभी आपकी फोटो में बैकग्राउंड ब्लर ज़्यादा आ पाएगा एंड कैमरा को पता लग पाएगा कि बैकग्राउंड वो है एंड सब्जेक्ट ये है एंड इस पर फोकस करना है। आप कंपेरिजन में देख सकते हैं, अगर आप किसी फोटो क्लिक करो बैकग्राउंड के बिल्कुल पास खड़े हो तो आपको वहाँ पे बहुत ही कम ब्लर मिलेगा क्योंकि डिस्टेंस बहुत कम है। लेकिन वहीं अगर आप कोई और फोटो क्लिक करो जहाँ पे बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा दूर हो तो आपको बहुत अच्छा ब्लर मिल सकता है। सो मेक श्योर अगर आप कुछ पोर्ट्रेट्स क्लिक कर रहे हो जहाँ पे आपको डिटेल शॉट चाहिए तो आप बैकग्राउंड को थोड़ा सा दूर रखो, मतलब बैकग्राउंड से थोड़ा डिस्टेंस लेके फोटो क्लिक करो। वैसे आप सेपरेशन के लिए बहुत सारी अलग सी ट्रिक्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे लाइटिंग्स वगैरह का, फ्लैश लाइट या फिर रिम लाइट, बट वो एक डिफरेंट टॉपिक है। लेकिन अगर आप जस्ट नॉर्मल कैमरा से क्लिक कर रहे हैं तो आप मेक श्योर कि बैकग्राउंड से डिस्टेंस लेके ही क्लिक करें। एंड वन मोर टिप, अगर आपके लेंस में इमेज स्टेबलाइजेशन है तो मेक श्योर कि आप उसको ऑन रखें। उससे होता ही है कि आपका अगर कैमरा थोड़ा बहुत शेक होता भी है हाथ तो आपकी फोटो को स्टेबल कर लेता है एंड स्टेबलाइज कर देता है। आपके लेंस में आपको यहाँ पर एक बटन मिल जाएगा, इसको ऑन करके आपके कैमरा में इमेज स्टेबलाइजेशन ऑन हो जाएगा। वैसे जो लेंस मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ फिफ्टी एम, इसमें ये चीज़ नहीं है, बट जो किट लेंस या फिर कुछ और प्राइम लेंसेज होते हैं उनमें ये आपको इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाता है एंड ये बहुत ही काम आता है। So that's it for the video guys. I hope आपको मैनुअल मोड से लेकर सारी चीज़ें बिल्कुल इजीली समझ आ चुकी होंगी। अब अगर आपको अभी भी कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। एंड मैं चाहता हूँ अब आप नेक्स्ट टाइम जब भी फोटोज़ को क्लिक करो आप ऑटो मोड का यूज़ ना करें, आप मैनुअल मोड में फोटो क्लिक करें, तभी आप कुछ सीख पाएंगे। वरना आप जस्ट ऑटोमेटिक मोड में फोटो क्लिक करते रहोगे आपकी फोटो बिल्कुल बोरिंग से आती रहेगी, आप कुछ नया सीख ही नहीं पाओगे। सो मैनुअल मोड में बहुत पोटेंशियल है, मेक श्योर कि आप मैनुअल मोड का ही यूज़ करें। And that is it for the video guys. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप इस वीडियो में कुछ भी नया एंड अच्छा सीखने को मिला तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर से करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर करना, चैनल को ऐसी कमाल की वीडियोस मैं डालते रहता हूँ। एंड मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी कमाल की वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।